कुरोनम हमारी के चलते स्कूलों में चुटियों के 20 जिला से बहा जाना मुश्किल हो रहा है। लेकिन वहां पर रात को रूखने की विवस्ता नहीं होने के कारण लोगों को जल्दी वहां से लोटना पहता है। स्थानियों लोगों ने सरकार से मान की है इन इना को प्रेटंस ठलों में शामिल किया जाए। जिस्टिक पुंच के रहने वाले हैं और तैसिल मंडी से हम बलांग करते हैं आज यहां पर हम सैर पे आए हैं बच्चों को साथ लेकर पिकनिक मनाने के लिए आए हैं यह रंगावार से उपर मंग्याना एक ढोक है उस ढोक से होकर हम आए तो यहां पर इस वकर जो आप देख रहे हैं यह चहल पहल गुलमर्ग से भी ज़्यादा इस वकर जो रश है लोगों का बच्चों का पुंच से मेंडर सुर्न कोर्ट से यहां पर जो हैं वो लोग आए हैं सैर करने के लिए तो हम चाहते हैं कि इस एरिये को यह ड्वल्प होना चाहिए यहां पर रहने के लिए जगा होनी चाहिए रहने के लिए यहां पर तूरिस्ट आ सकते हैं लेकर उसके लिए रात के लिए यहां कोई भी जगा का जो है वो सिर्बंग नहीं हैं हम चाहते हैं हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि अगर इस एरिया को रंगावार एरिया इसको ड्वल्प किया जाए तो मैं कहता हूँ यह गुल्मर्ग और सुन्मर्ग से भी जो है यह लेकिन इसको ड्वल्प करने की ज़रूरत है अगर यह एरिया ड्वल्प हो तो यहां पर तुरिस्ट जो है वो बहुँ जादा किश्मी से भी जादा यहां लोग आएंगे और इस एरिया को पसंद करेंगे और यहां हजारों के तैदाद में लोकल सेहा जो है पुंच से मैंडर सुर्न कोट और मंडी के अलाके से तश्रीफ लाते हैं लेकिन बदकिस्मिती से यह अलाका टूरिजम के नक्षे पे नहीं आ सकता है हमारी बहुत कोशिश इस से पहले भी हुई कि अड्मिस्टेशन इस अलाके की तरफ तवज्जा दे और यह अलाका कश्मीर की गुल मरग, सोना मरग वगएरा के जो सिहाई मकाम हैं उन से किसी तरह से भी कम नहीं है लेकिन यहाँ पे सरकार की तवज्जह हम चाहते हैं, एक तो यहाँ मंडी से जो नारियां तक के लिए रोड आती है, रोड की हालत काफी खराब है, बहुत सारे लोग रास्ते से यह वापस जाते हैं दूसरा हम चाहते हैं कि अगर यह सिहाती नक्षे पे आए, यहाँ पे टूरिजम की तरफ से कुछ हट्स बनें, इंतजामात हों ताकि ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे टूरिस्ट आ सके और यहाँ के बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार भी मिल सके और लोगों क जो लोग बाहर जाते हैं, गोमने फिरने के लिए उन्हें कहीं बाहर जाने की जुरूद भी मिल सकते हैं